मुझे ऐसा लगता नहीं कि शक्ति के शो छोड़ने के पीछे कोई रीज़न था। I think कहानी उतनी थी और वो वैसी ही बनाई गई थी, उसको वैसी ही बुना गया था। अर्श जैसी टीवी पे आता मैं चैनल ही चेंज कर देती हूँ। इसके बाद हीरो भी बनेंगे, बहुत विलन बन गए। नहीं नहीं, मुझ पर कोई इम्पैक्ट नहीं करता। मैं वहाँ का काम वहीं छोड़कर आगे निकलता हूँ। बहुत अलग पर्सनैलिटी हूँ जैसा मैं दिखता हूँ। Ramayan ने मुझे एक पहचान दी। फिर वो तो होता ही है। आप टीवी में क्या होता है, आप तेरह तेरह चौदह चौदह घंटे साथ में काम कर रहे होते हो तो आप एक फैमिली बन जाते हो ना। मैं वो घोड़े की वो होती ना, बस यूँ ही चल रहा था। <laughs> और अगर आपको रातों रात रिप्लेस कर दिया गया और आप कुछ ही हो गया तो फिर उसके पीछे कुछ कहानी होगी ही। अब कल किसको क्या हुआ किसी को नहीं पता, आज क्या हो रहा है वो देखना है। तो वक्त बदल गया, चीज़ें बदल गई हैं। अब कल किसको क्या हुआ किसी को नहीं पता, आज क्या हो रहा है वो देखना है। तो वक्त बदल गया, चीज़ें बदल गई हैं। मेरे अंदर वो लक्ष्मण जी आ चुके थे, लेकिन ना वहाँ पे जितना कुछ होता है, मैंने कभी भी अपने आप को इमेजिन किया नहीं है कि उस घर में बैठ के मैं भी क्या आटा गूंथ रहा हूँ, बर्तन मांज रहा हूँ, वैसे सो रहा हूँ, इससे लड़ रहा हूँ, वो टास्क कंप्लीट कर रहा हूँ। ये मैंने कभी सोचा नहीं है। सब लोग इतने अच्छे हो वहाँ, सब लोग मेरी फैमिली की तरह, सबके साथ मैंने काम पहले भी किया हुआ है। पहले आप कैरेक्टर बनाते हो, फिर उसके बाद कुछ समय बाद आपको कैरेक्टर समझ में आने लगता है और फिर उसके बाद आप उस कैरेक्टर के साथ खेलने लगते हो। ये तीन अलग अलग वो हैं।
हाँ, hi Ankit, welcome to Tv Masala. And कैसा लग रहा है इतने सक्सेसफुल शो का हिस्सा बनकर, इतना टाइम हो गया है, how is it going, life कितनी बदली है uh, गुम के बाद में?
Thank you so much. Love जो लाइफ जो है वो अब बदलना शुरू होगी, मुझे ऐसा लगता है और ऐसी उम्मीद भी करता हूँ। बाकी Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein ऑफकोर्स एक ब्रांड है एंड स्टार प्लस अपने आप में एक ब्रांड है। तो आप जब ऐसे बड़े शो का हिस्सा बनते हो तो आपको खुद से भी उम्मीदें बहुत बढ़ जाती हैं। एंड uh, तो या मुझे उम्मीद है कि uh, इसके बाद uh, चीज़ें अलग अलग होंगी और इसके बाद हीरो भी बनेंगे। बहुत विलन बन गए, स्टार प्लस वाले मुझे हीरो भी बनाएंगे अब। <laughs> तो या let's see, going good.
So uh, जैसे कि आपने कहा इसके बाद हीरो भी बनेंगे, विलन uh, का किरदार क्या था दिमाग में जब गुम है uh, आपने डिसाइड किया था कि हाँ करना है, what was into the mind?
दिमाग में कुछ भी नहीं था कुछ खास, because क्या है कि एक तो मैंने दो साल का ब्रेक ले रखा था टीवी में, टीवी से, तो मैं कुछ आ, सोच के आया था कुछ अब अलग करूँगा और आ, कुछ नई चीज़ें शुरू करूँगा। कुछ चीज़ें कर भी रहा था मैं कैमरे के पीछे, आ, वो मैं खुलासा बाद में करूँगा। तो फिर मुझे ये शो ऑफ़र हुआ। एक्चुअली ये शो ऑफ़र नहीं हुआ था, मुझे हुआ था तेरी मेरी डोरियाँ स्टार प्लस के लिए। और जो राजेश सर है वन ऑफ द प्रोड्यूसर, उनके साथ मैं ऑफकोर्स काम भी करना चाहता था, because उनके साथ जब वो, वो डायरेक्ट करते थे तो उनके साथ मैं दो तीन शो कर चुका था। तो एक एक होता ना कि आप उनके साथ बहुत कंफर्टेबल हो गए और फिर वो प्रोड्यूसर भी बन गए हैं और हिट शो भी कर रहे हैं और आप उनको जानते भी हो पर्सनली।
तो मन तो था उनके साथ काम करने का और बस शायद वो भगवान ने एक टाइमिंग फिक्स कर रखी थी कि इस टाइम पर ही ये आना था, तो गैप ले ले दो साल का, फिर आराम से आइए। तो जब मैं ऑफिस गया तो मुझे बुलाया गया था तेरी मेरी डोरियाँ में, वहाँ पे भी एक विलन आ रहा था। सो मैं उसके लिए वहाँ पर गया, लेकिन वहाँ पे पता चला कि नहीं, हम तेरी मेरी डोरियाँ, हम Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein के लिए अर्श गुजराल है और ये कैरेक्टर है ऐसा ऐसा है और इसके लिए करना ही है। तो फिर अगेन माइंड में जब चीज़ें, मैंने बोला ना, शो बड़ा हो, चैनल बड़ा हो, प्रोड्यूसर्स वो हों जिनके साथ काम करना चाहते हो, टीम इतनी अच्छी हो, सब लोग इतने अच्छे हो, वहाँ सब लोग मेरी फैमिली की तरह, सबके साथ मैंने काम पहले भी किया हुआ है, जो हमारे प्रोजेक्ट हेड हैं, जो हमारे क्रिएटिव्स हैं, सब मतलब सब सब अपने ही हैं। तो फिर मना करने को रीज़न ही नहीं हुआ और शायद वो मेरी मेरे लिए लिखा हुआ था ऊपर वाले ने और मैं उसका हिस्सा बन गया।
अब नेगेटिव रोल करने के दो दोनों ही कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, एक तो पॉजिटिव भी, एक नेगेटिव भी, जहाँ लोग पसंद भी करते हैं और कुछ लोग नापसंद भी करते हैं। एज सच आपको अर्श के लिए क्या फीडबैक मिला है अभी तक?
uh, सबसे पहले तो मेरे प्रोड्यूसर्स मेरे से खुश हैं, क्रिएटिव मेरे से खुश हैं, डायरेक्टर मेरे से खुश है और चैनल मेरे से खुश है। तो पहला तो एक वो दायरा है जिसको मैं खुश करना चाहता हूँ, because मुझे ऐसा लगता है अगर आप प्रोड्यूसर आप इन्वेस्ट कर रहा है, प्रोड्यूसर आपके लिए और प्रोड्यूसर की, चैनल की, क्रिएटिव टीम की, राइटर की अपनी एक सोच है कि ये कैरेक्टर मैंने लिखा है, उम्मीद करते हैं कि इससे ऊपर ही लेकर जाएगा और वो इतनी मेहनत करते हैं। और जब आप उधर से थम्स अप आता है कि तो आप थोड़े से वो आपको एक कॉन्फिडेंस देता है एक अलग चीज़ का, तो वहाँ से फीडबैक बहुत अच्छा आ रहा है। और रही ऑडियंस की, तो ऑडियंस भी अच्छा फीडबैक दे रही है। कहीं एक जगह तो मैंने कमेंट भी दे पड़ा कि ये लड़का अर्श जैसी टीवी पे आता है मैं चैनल ही चेंज कर देती हूँ, मुझे इससे इतना डर लगता है। तो ऐसा भी होता है। तो मैं उस दिन पढ़ रहा था वो और मैंने कहा कि ऐसे भी लिख रहे भाई लोगों को, चैनल को ये ना लगे यार चेंज ही कर देती है, हटाओ <laughs> अर्श का कम करो। <laughs> नहीं मजाक कर रहा हूँ। तो या अच्छे रिस्पॉन्स आ रहे हैं एंड खुशी तो होती है।
लेकिन ये नेगेटिव रोल आप पर कितना हार्श इम्पैक्ट करता है या फिर कर लेते हैं?
नहीं नहीं नहीं, मुझ पर कोई इम्पैक्ट नहीं करता। मैं वहाँ का काम वहीं छोड़कर आगे निकलता हूँ। मतलब मतलब मैं ये भी नहीं कहूँगा कि वहाँ का छोड़ के मैं घर आता हूँ। मैं जब तक सेट पे हूँ, जब तक वो एक्शन और कट के बीच में हूँ, तब तक ही मैं वो विलन हूँ या वो हूँ जो मेरी पर्सनैलिटी नहीं है, उस जिसकी आत्मा मैं अपने अंदर डालता हूँ। उसके बाद मैं बिल्कुल डिफरेंट शांत आदमी हूँ, मैं ज़्यादा किसी से बात नहीं करता, ये नाम जप करता रहता हूँ मैं <laughs> फ़ोन पे रहता हूँ, अब अपने मेकअप रूम में रहता हूँ। तो मेरा मेरा कुछ ऐसा नहीं है, मैं बहुत अलग पर्सनैलिटी हूँ जैसा मैं दिखता हूँ, तो मुझे उसमें से उससे निकलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता नहीं है।
जब आपने इस शो में एंट्री की थी तो ऑलरेडी शो बहुत टाइम से चल रहा था, जहाँ पे लोगों ने अपनी जगह ऑलरेडी बना कर रखी थी या अपने रिलेशनशिप को ऑलरेडी बना कर रखा था मैं कहूँगी। तो जब आप गए, आपने ज्वाइन किया कास्ट को, कितना डिफ़िकल्ट या इजी रहा आपके लिए उन सब में मर्ज अप होना या उन लोगों के साथ में रिलेशनशिप बनाना, या कितना अच्छा रिलेशनशिप अब आप बना पाए हैं कास्ट?
जब मैं फ़र्स्ट डे गया था तो ऑफ कोर्स पहले मैं दिन बहुत फोकस्ड था, जो मैं आज भी हूँ, but of course first day आप पहले आप कैरेक्टर बनाते हो, फिर उसके बाद कुछ समय बाद आपको कैरेक्टर समझ में आने लगता है और फिर उसके बाद आप उस कैरेक्टर के साथ खेलने लगते हो। ये तीन अलग अलग वो हैं। तो मैं पहले जो उसमें फेस में था, पहले मैं फोकस था कि मुझे ये करना ये करना है, ऐसे करना है। तो और और सबसे बड़ी बात, कल का ही टेलीकास्ट है, तो आपके पास उतना टाइम भी नहीं कि मैं इधर से आऊँगा फिर ऐसा कर लूँगा फिर ये नहीं नहीं बॉस करना है, कल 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 दिखाना है आपको। तो वो एक प्रेशर था। और शाम को ही डांस परफॉर्मेंस थी और वो डांस भी करना था और सुबह से हम शूट कर रहे थे। I remember बहुत बुरी तरह थक चुका था मैं, और फिर अगले दिन फिर सुबह सुबह आके शूट करना था, तो वो एक प्रेशर अलग था काम का, बट वो भी उस प्रेशर को भी मैंने एंजॉय किया और मुझे मज़ा आया। फिर धीरे धीरे उस कैरेक्टर को मैंने समझा, उसको बनाना शुरू किया और फिर धीरे धीरे फिर मैं लोगों से भी मिलना शुरू किया। एंड uh, मेरे साथ ज़्यादा सीन क्या होता है, जो मेरी को एक्टर है uh, कावेरी आशका जो प्ले कर रही है, उनके साथ मेरे ज़्यादा सीन्स होते हैं। तो फिर धीरे धीरे उनके साथ भी एक अच्छा बॉन्ड हो गया। फिर वो तो होता ही है, आप टीवी में क्या होता है, आप तेरह तेरह चौदह चौदह घंटे साथ में काम कर रहे होते हो, तो आप एक फैमिली बन जाते हो। सिर्फ एक्टर ही नहीं, चाहे वो आपके स्पॉट दादा हों, चाहे वो डीओपी हों, डायरेक्टर हों, क्रिएटिव हो, आप सुबह जा रहे हो फिर रात तक उन्हीं के साथ बैठे उनके साथ काम कर रहे हो, तो सबके साथ एक बॉन्डिंग धीरे धीरे ग्रेजुअली बनती है। किसी के साथ खास बन जाती है, किसी का थोड़ी थोड़ी बनती है। तो उस फेस में मेरा चलता है और बाकी सबके साथ मेरा अच्छा ही रिलेशन है, सब बहुत अच्छे लोग।
भाविका एंड हितेश के साथ में क्या कहना चाहेंगे, कैसे रिलेशन है या वो लोग कैसे हैं ऑन सेट, उनका व्यवहार पूछूंगी कैसा है आपका?
दोनों ही बहुत अच्छे हैं। भाविका क्योंकि वो तो पिछले एक साल से इस शो में है, और जब मैं फ़र्स्ट टाइम उनसे मिला, कई बार एक होता है ना आपके दिमाग में, भाई लीड है, ऐसा है, तब से आ रही है, और वो बहुत हम्बल, बहुत कोई टेंट्रम नहीं, मस्त लड़की है, क्यूट सी लड़की है और अच्छे से मिलती है, बहुत अच्छे से बात करती है। कभी ऐसा फील ही नहीं हुआ कि हम अरे आप आए हैं, एक नई कोई फैमिली आई है, अब ये कहीं से कुछ नहीं। और सारे एक्टर बहुत अच्छे हैं, इवन जो सीनियर्स हैं मुझसे वो भी, जैसे अभी <laughs> मैं, मैं आज का जो कावेरी है इसको और मैं सब बोलता हूँ कि यार तुम लोग अभी आए हो दो हज़ार सत्रह अठारह में, मुझे सर सर करके बोला करो यार। <laughs> तो वो हंसी मजाक चलती रहती है। एंड हितेश भी बहुत अच्छा है, बहुत मेहनती है, बहुत मेहनत करता है और इन सबसे कुछ ना कुछ मुझे सीखने को मिलता है और फिर वो कोशिश करता हूँ कि मैं अपने क्राफ्ट में डालता हूँ। तो सब बहुत अच्छे हैं।
जब आपने इस शो को ज्वाइन किया था, गुम को ज्वाइन किया था, तो ऑलरेडी बहुत कुछ चल रहा था। I guess आपने अ, शक्ति के शो छोड़ने के बाद ज्वाइन किया है या पहले ज्वाइन किया है?
यस यस यस।
अ, क्या था माइंड में? अ, क्योंकि अगर कोई एक्टर अच्छे अच्छे रनिंग शो को बीच में छोड़कर जाए या फिर कुछ चीज़ें सुनने में आए तो ऑब्वियसली माइंड में कुछ तो चलता है। आप अ, के माइंड में क्या चल रहा है?
अ, मुझे ऐसा लगता नहीं कि शक्ति के शो छोड़ने के पीछे कोई रीज़न था। I think कहानी उतनी थी और वो वैसी ही बनाई गई थी, उसको वैसी ही बुना गया था। तो कोई ऐसी अफवाह या ऐसी कोई चीज़ तो ना मेरे दिमाग में ना मेरे कानों तक आई कि यार ऐसा हुआ था तो ऐसा भी हो सकता, तो वो बैगेज था ही नहीं मेरे पास। एंड, uh, फिर जब मैं वहाँ पर गया तो एक नई कहानी थी और एक नए किरदारों के साथ और भी नए एक्टर्स अलग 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 कैरेक्टर प्ले कर रहे थे, तो कोई बर्डन नहीं था मेरे पास। और मैंने जैसे बोला मैं बहुत, बहुत थोड़ा कुछ ज़्यादा ही फोकस्ड रहता हूँ, तो मैं अपने आप को लेकर इतना फोकस था उस टाइम कि मुझे ना, मैं वो घोड़े की वो होती ना, बस यूँ ही चल रहा था <laughs> कि मुझे उस पर ध्यान था कि अच्छा करना है और बढ़िया करना है। Because again जो मैं बोलता हूँ कि प्रोड्यूसर्स, राइटर्स, चैनल्स, ये जितने भी लोग हैं आप पे ट्रस्ट करते हैं कि यार इसको बुलाया है ये कर जाएगा, तो जब वो कहते हैं ना कर जाएगा तो फिर करना ही पड़ता है बॉस। <laughs> तो वो एक प्रेशर तो आप लेके चलते ही हो, एक नर्वसनेस तो होती है, और जो नर्वसनेस मैं हमेशा बोलता हूँ होनी भी चाहिए। ओवर कॉन्फिडेंस भी या कॉन्फिडेंट भी कई बार ना आपको मार, एक नर्वसनेस छोटी सी भी रहती है ना, जैसे मैं इंटरव्यू देता हूँ मुझे उसमें भी नर्वस रहती है, लेकिन वो रहनी चाहिए, तो वो आपको ना बनाए रखती है और वो आपको बहुत कुछ सिखाती भी है। तो वो हमेशा तब भी थी, वो अब भी है, लेकिन अब हाँ कैरेक्टर बन चुका है, बना चुके हैं और लोगों से थम्स अप आ गया तो फिर मज़ा आता है। तो ऐसा कोई बैगेज नहीं था कि मैं अब शो में जा रहा हूँ, ऐसा वो कुछ नहीं था।
हम्म, तो मतलब आप शक्ति से मिल ही नहीं पाए जब गए तो।
नहीं नहीं, क्योंकि मैं शक्ति के I think जाने के एक महीने बाद आया। I think शक्ति जून में गए थे, ऐसा जून फर्स्ट वीक में, मेरी एंट्री हुई है जुलाई फर्स्ट वीक में। तो एक महीने बीच ये हितेश और ये सब, क्योंकि जब ये नया सीज़न बोलूँ या जो भी कहानी शुरू हुई, मेरी एंट्री दस एपिसोड के बाद हुई है, तो तब तक ये लोग जा चुके थे।
अम, हालाँकि आपका शो तो लीप ले चुका है ऑलरेडी, तो उसका तो टेंशन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं जानना चाहूँगी शो के लीप से अ, के बारे में क्या कहना है, कितना डर रहता है एज एन एक्टर, क्योंकि you know कभी भी रिप्लेस हो जा हो जाते हैं, लीप आने के बाद में आपको होना ही है रिप्लेस, क्या कहना चाहेंगे आप?
ये तो मुझे लगता है कि it's a part of a job कि ये होना होना, और ऐसे तो कोई आपको रिप्लेस करता ही नहीं, क्यों ही करेगा, क्यों करेगा, कोई रीज़न होगा उसके पीछे दोनों की तरफ से। मैं ये नहीं बोला लड़ रहे होंगे, होगा अपना एक एक्टर होता है सोचता है यार मैं एक ही कैरेक्टर बहुत सालों से प्ले कर रहा हूँ, मुझे लगता है कि मेरे को ग्रोथ करना चाहिए, मुझे थोड़ा सा डिफरेंट कर कुछ करना चाहिए, और मुझे लगता है प्रोड्यूसर्स उसको अंडरस्टैंड भी करते हैं।
और अगर आपको रातों रात रिप्लेस कर दिया गया और आप कुछ ही हो गया तो फिर उसके पीछे कुछ कहानी होगी ही, जो मुझे भी नहीं पता होती होंगी। और इस बात का डर लेके मैं चलता ही नहीं हूँ और ना मेरे साथ आज तक कभी ऐसा हुआ है। और जब, और ऐसा होगा भी नहीं, because मुझे ऐसा लगता है कि it's like a relationship, आपका प्रोड्यूसर के साथ, चैनल के साथ, एक एक शो के साथ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जैसा रिलेशन होता है, मैं इसको ऐसा मानता हूँ। और वो गिव एंड टेक है, मुझे भी हंड्रेड परसेंट अपना देना पड़ेगा और सामने वाले को भी। अब हो सकता है कई बार क्या होता है कि आपको साइन कर लिया, सब कुछ हो गया, लेकिन आप काम उतना नहीं कर रहे हो, तो आपकी एक्सपेक्टेशन उधर से होती है मैं अपना दे रहा हूँ, मैं सेट पे जा रहा हूँ, मैं शूटिंग अच्छे कर रहा हूँ, मैं अच्छे परफॉर्म कर रहा हूँ, मैं सब कुछ कर रहा हूँ, लेकिन मुझे उतना उधर से नहीं मिल रहा। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, कुछ एक जनरल बात कर रहा हूँ, तो एक्टर क्या सोचता है यार उधर से मुझे इतना नहीं मिला, चल मूव ऑन करते हैं, कुछ दूसरा करते हैं। तो ये सब चीज़ें कहानियाँ होती हैं, उसके पीछे कोई रिप्लेस हो जाना। और हाँ, अब रही बात लीप की, तो वो फिर अगर वो कहानी की डिमांड ही ऐसी कि वो लीप आना ही है, अब वहाँ पर कहानी ख़त्म हो गई, अब इस, अब हमारा नेक्स्ट स्टेप ही है कि दस साल का लीप आ रहा है, बीस साल का लीप आ रहा है। अब आप लीप आते ही छः महीने के हैं या एक साल का, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्या ही फ़र्क पड़ जाएगा छः महीने साल का। हाँ, वो दस साल का लीप है, अब आपके अलग फैमिली दिखानी है और आपको दिख रहा है कि अब मेरा इसमें आगे जाके काम कम हो जाएगा, वो चैनल प्रोड्यूसर आपको बताता ही है कि यार अब ये कैरेक्टर ऐसा जा रहा था, अब कहीं जाके ऐसा हो जाएगा, तो अब आप क्या सोच रहे हो। तो वो म्यूचुअली बात होती है, उसमें कहीं ना कहीं एक कोई आप एक निष्कर्ष में निकल ही आते हो कि चलो इस किरदार को या तो यहीं ख़त्म करते हैं, फिर इस किरदार को या ऐसे लेकर जाते हैं, या फिर आपको हटाते हैं, किसी और को लाते हैं। और पहले ये बहुत शौकिंग होता था कि यही है तो इसी को देखा, अब थोड़े से ऑडियंस भी स्मार्ट हो गई है कि ठीक है हो गया रिप्लेस।
Right, right.
और अच्छा दूसरी बात ये कि आपको रिप्लेस भी ऐसे नहीं किया जाता, बहुत तरीके से किया जाता है। आपको रातों रात लंदन भेज दिया जाता है, या आप अमेरिका चले गए, या आपकी पापा की तबीयत ख़राब हो गई और आपको गांव जाना पड़ गया, तो फिर छः दिन आप दिखोगे ही नहीं।
Hmm. Right.
फिर टीवी में तो आजकल ऐसा हो गया, आप जिस जितना दिख, जिस दिन दिख रहे हो <laughs> लोगों को उतना ही ध्यान दो, उसके बाद नेक्स्ट एपिसोड, फिर आप अब कल किसको क्या हुआ किसी को नहीं पता, आज क्या हो रहा है वो देखना है। तो वक्त बदल गया है, चीज़ें बदल गई हैं।
सो आपके कुछ शोज़ के कैरेक्टर ऐसे हैं जो शायद लोग आज भी रिमेंबर करते हैं, जैसे मैं Ramayan की बात कर लूँ या अशोका सम्राट की बात कर लूँ, तो how much do you miss doing such characters और uh, उन शोज़ को कितना मिस करते हैं?
बहुत मिस करता हूँ। और Ramayan तो, Ramayan ने तो मुझे एक, एक स्टार्ट दिया था और Ramayan ने मुझे एक पहचान दी। आज भी मुझे जितने भी मैंने कैरेक्टर निभाए हैं उससे ज़्यादा लोग लक्ष्मण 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 से मुझे बहुत ज़्यादा जानते हैं, तो वो तो बहुत दिल के करीब है। और जैसे मैंने पहले भी एक इंटरव्यू में बोला था कि वो मैंने कैरेक्टर नहीं जिया था, मैंने एक ज़िंदगी जी थी। मैं डेढ़ दो साल वो जब शूट कर रहा था मैं लक्ष्मण बन चुका था, मेरे अंदर वो लक्ष्मण जी आ चुके थे। और मतलब हम जंगलों में शूट कर रहे हैं और वो एक सेट लगा हुआ है, वैसी झोपड़ियाँ हैं, वनवास चल रहा है, वो एक अलग ही था। और जब आपका पहला शो हो और वो भी Lakshman ji larger than life, और वो जो आप बचपन में आप खुद ही देखते थे और मेकर्स भी वो जिनका शो आप देखते थे, you know Ramanand Sagar साहब, उनके शो हम बचपन में देखते थे, वो डी डी वन पे आता था, पूरा मोहल्ला इकट्ठा हो जाता था, वहाँ पर एक टीवी होता था, जैसी संडे को आवाज़ आती थी और गाना चल रहा है और वहाँ पहुँच जाते थे। आप सडनली बीस साल बाद उन्हीं के साथ काम कर रहे हो तो एक तो it's like अ एक सपना है जो पूरा हो गया। और फिर लक्ष्मण जी इतना भारी किरदार करने को मिलता तो वो वो अलग ही दुनिया थी, पता नहीं उस वो वो मैं हमेशा मिस करता रहूँगा जब तक मैं ज़िंदा हूँ। और जो और भी जो किरदार निभाए मैंने, तब तक थोड़ा सा मैं ना प्रैक्टिकल भी हो गया था। <laughs> और जब पहला शो था मैं थोड़ा सा इमोशनल था, मैं थोड़ा कैरेक्टर से थोड़ा सा इमोशनली अटैच हो जाता। अब थोड़ा टाइम बीतते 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 तो वो वो अटैचमेंट और डिटैचमेंट आ गया है मुझे। तो ऑफकोर्स मिस तो आप सब कैरेक्टर करते हो, सब इतने खूबसूरत लिखे हुए कैरेक्टर्स होते हैं, तो मज़ा आता है, वो टाइम याद आता है। हम कई बार देखते हैं अपने आप को खुद, यार इस सीन के पीछे की कहानी ऐसी थी, सीन ऐसा होता, डे लाइट जा रही थी और वो हो रहा था, तो सब याद आता ही है ऑफकोर्स।
तो आपने कहा कि फ्री टाइम में मैं जाप करता हूँ मेकअप रूम में बैठकर, तो ये जाप करना कब से, लक्ष्मण प्ले करने के बाद से ही किया है, तभी से हैबिट है, क्या है? क्योंकि आपने कहा मैंने वो कैरेक्टर रियल लाइफ में भी जिया है।
हम्म, नहीं, आपने अच्छा सवाल किया। ये लक्ष्मण जी मुझे लगता है जाप से ही बला है मेरे को। मैं बहुत सालों से कर रहा हूँ। मेरे घर का माहौल ही ऐसा था। मेरे घर में सिर्फ मेरे मॉम डैडी थे और कोई सिबलिंग नहीं थी मेरी, तो हमारे बचपन से ही मेरे घर का माहौल ही ऐसा था, पूजा पाठ, भजन, सत्संग। मेरे मैं अपनी मम्मा को भजन याद कराता था कि मम्मा थोड़ा सा देख नहीं पाती, उनको थोड़ा सा देखने का प्रॉब्लम था। आ, उनको मैं ग्रंथ सुनाता था, कथाएं सुनाता था। आ, महीनों महीनों में सेवा में चला जाता था, हमारे वहाँ एक कुटिया होती थी मंदिर में। तो वो घर का माहौल और घर से जो मिले संस्कार वो शुरू से ही वैसे थे। और जब मैं 2004-5 में बॉम्बे आया था, सब कुछ छोड़ छाड़ के, उसका एक अलग कहानी है, तो मेरे पास सिर्फ भगवान ही थे, तो उन्हीं का ही सहारा था। तो मैं उनके सहारे उनका नाम लेके बस कूद गया था बॉम्बे की, बॉस देखते हैं अब क्या होगा। तो ये नाम जब माला मैं तब से कर रहा हूँ, मैं जब बहुत छोटा था, मतलब बहुत। तो एक इंटरव्यू मेरे मेरे डैड ने भी बोला था कि मेरे भगवान ने इसको अपना छोटा भाई बना लिया, मैं लक्ष्मण बना था जब। तो हमारी इतनी आस्था शुरू से ही है और मैं शुरू से ये नाम जप कर रहा हूँ और कृपा है भगवान की कि वो नाम जप कभी छूटा नहीं, वो बढ़ता ही गया। और मैं तो सबसे बोलूँगा कि बस नाम जप करो, बहुत शक्ति मिलती है और बहुत पावर है और सबसे बड़ी बात है एक कॉन्फिडेंस मिलता है हर किसी चीज़ से लड़ने का। तो वो करना चाहिए, जो भी जिस भी धर्म के हैं, जिसको भी मानते हैं, और बस उस उन पे विश्वास रखो, जीवन में सब अच्छा ही अच्छा होगा। परीक्षाएं बहुत होंगी बट एंड हमेशा अच्छा ही होता है।
तो इससे पहले वाले इंटरव्यू में आपने Big Boss की बात की थी और कहा था कि you know Bigg Boss material, मुझे ऐसा लगता है कि मैं नहीं अपने आप माइंड को Big Boss जैसे शो के लिए। अभी आपका माइंडसेट क्या है, Big Boss के लिए कितना प्रिपेयर्ड अपने आप को मानते हैं और अगर ऑफर आता है तो जाना चाहेंगे?
एक्चुअली ना अब मैं थोड़े से कह सकता हूँ चैलेंज लेना मुझे थोड़ा सा अब अच्छा लगने लग गया है। वो पहले भी अच्छा लगता था बट शायद मैं ये Big Boss अच्छा कॉन्सेप्ट है, अच्छी चीज़ है, अच्छा शो है, और मैं शुरू में बहुत देखता भी था जब इसका हाइप भी बहुत था तो, लेकिन ना वहाँ पे जितना कुछ होता है मैंने कभी भी अपने आप को इमेजिन किया नहीं है कि उस घर में बैठ के मैं भी क्या आटा गूंथ रहा हूँ, बर्तन मांज रहा हूँ, वैसे सो रहा हूँ, इससे लड़ रहा हूँ, वो टास्क कंप्लीट कर रहा हूँ, ये मैंने कभी सोचा नहीं है। बट फिर मुझे लगा कि हर्ज भी क्या है। फिर मैंने सोचा क्या मैं कर सकता हूँ, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला मेरी पर्सनैलिटी है, मैं शांत बैठ के अपना शूटिंग हुआ ख़त्म हुआ रूम में, मेरे को आप रूम एक रूम में चौबीस घंटे भी अकेले बैठाओगे ना मैं बैठ जाऊँगा, मैं किसी उफ भी नहीं करूँगा कि बहुत, जैसे मैं सेट पे जाता हूँ कई बार गया आप और आपका सीन लगने में छः घंटे आठ घंटे, मैंने आज तक बाहर जाके नहीं बोला अरे इतनी जल्दी को बुला लिया मेरे को, इतनी देर मैं नहीं बैठ सकता भाई इतनी देर। तो वो मैं आपने रूम दे दिया मैं अपना आया, या तो मैं किसी के इंटरव्यूज़ देखता हूँ अच्छे अच्छे बड़े बड़े जो मेरे आइडल्स हैं, या मैं कुछ नॉलेज वाली चीज़ पढ़ता हूँ या देखता हूँ, और मैं शांत रहता हूँ। मैं गुस्सा करने वाला, मुझे गुस्सा भी इतना जल्दी नहीं आता। तो अब आप बताओ मैं ऐसा टाइप का वहाँ क्या करूँगा। बट या अगर एक चैलेंज तौर पे लिया जाए तो और ट्राई करना चाहे तो या मैं कर सकता हूँ। अब मैं थोड़ा थोड़ा वो सोचने लगा हूँ और कर भी सकता हूँ।
तो क्योंकि आइडल की नाम ली है, नाम बताना चाहेंगे किसको मानते हैं?
मेरे आइडल मेरे आइडल मनोज बाजपेयी जी हैं, नवाज़ साहब, इरफान sir, late Irfan sir, K K man, फिर आमिर खान साहब जब मैं थोड़ा उस लेवल पे चला जाऊँ, ऑफकोर्स अमिताभ बच्चन साहब, दिलीप साहब, तो अभी राजकुमार, तो हर किसी के अंदर ना आप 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 सीख सीखने को आपको बहुत कुछ मिलता है। अब मैंने जिनका नाम लिया, मनोज बाजपेयी सर, नवाज़ सर या इरफान सर, ये ना एक्टर्स हैं, ये एक्टर्स हैं, आप इनसे डांस अलाउड नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप इनसे आप सीन पकड़ाओ, कोई बड़ा सा बड़ा सीन, आप इरफान सर को देखो, आप इनको देखो, नवाज सर को, मनोज बाजपेयी, फैमिली मैन देखो, बड़े बड़े। तो मुझे ना इन, मुझे वो मुझे वो कला ही बहुत पसंद है। जैसे मुझे तिग्मांशु धूलिया पसंद है, मुझे विशाल भारद्वाज पसंद है, मुझे डायरेक्टर भी ऐसे पसंद है, थोड़ा सा जो कमर्शियल सिनेमा से हट के बनाते हैं। मुझे ऐसा सिनेमा पसंद है, मुझे ऐसे एक्टर पसंद है, उनका काम ऐसे इस तरीके से पसंद आता है, जो वो फिर उनको देखना और उनकी जर्नी देखना, मुझे उनसे सीखने को बहुत मिलता है। और यकीन मानिए मैंने आधे से ज़्यादा सीखी, अभी जो मैं थोड़ी बहुत चीज़ें कर लेता हूँ वो कहीं ना कहीं ना सिर्फ इन लोगों से मैंने इंटरव्यूज़ देखे हैं, इनकी जर्नी देखी है, इनकी ये वैसे ही थे, फिर आप रिलेट करते हो, अरे यार मैं भी तो ऐसे ही था, हम भी ऐसे ही निकले, मतलब हम में से ही निकल के आए हैं ये भी, और हम भी ऐसा बन सकते हैं, कर सकते हैं। तो वो मुझे मेरे बहुत आइडल्स हैं, इनको मैं बहुत सुनता
सो, क्योंकि अ, मुंबई में गण- गणेश उत्सव को इतना माना जाता है, अ, क्या प्लान्स है आपके इस अ, गणेश उत्सव कैसे सेलिब्रेट करने वाले हैं गणेश चतुर्थी?
हूँ। दोस्तों के घर जाएंगे, हमारी बिल्डिंग में गणेश जी आते हैं, उधर उनसे रोज़ मिला, अब तो मुलाकात होगी, अब तो और करीबी का वो हो जाएगा रिलेशन, तो रोज़ गणेश जी से अपनी बातें कहेंगे, मोदक खाएंगे, मोटे होएंगे। फेस्टिवल सीज़न आ गया है, अच्छा फेस्टिवल सीज़न होता है तो एक अलग ही माहौल ही, एटमॉस्फेयर ही अलग हो जाता है। जैसे अब आज कोई त्यौहार नहीं है, लेकिन ये पता है ना कि ये फिफ्टीन अगस्त से लेकर दिसंबर तक रहती हैं, हलचल मच रहती है, तो वो वाइब्स रहती हैं, वो एटमॉस्फेयर रहता है वैसा, तो मज़ा आता है, एंजॉय करने को मिलता है।
हाँ।
अब आज मैं आ रहा था सेट से तो पंडाल लगने शुरू हो गए हैं, तो अच्छा लगता है, खुशी मिलती सब देख के। बाकी जाएंगे दोस्तों के घर पे, जहाँ जहाँ से बुलावा आएगा कोशिश करेंगे टाइम निकाल के सबसे मिलने जाएंगे।
Right. All right, lastly fans के लिए क्या कहेंगे जो Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein को इतना प्यार देते हैं, आपके किरदार को इतना प्यार देते हैं?
बस ऐसे ही प्यार बनाए रखें। और आपके कुछ फैमिली मेम्बर्स गए हैं तो कुछ नए फैमिली मेम्बर्स आए हैं, और उम्मीद करेंगे। और सब बहुत मेहनत करते हैं, मैं अपनी बात ही नहीं कर रहा फ़िलहाल, बाकी सब बहुत मेहनत कर रहे हैं और कोशिश करते हैं कि कम समय में अच्छा काम करके आपके सामने लाएं, क्योंकि हम लोग इतना कट टू कट शूट करते हैं। जो मैं आज शूट करके आया हूँ मेरे ख्याल से परसों आएगा, तो आप इतने कट टू कट हैं, आपके पास टाइम बहुत कम होता है, आप सिर्फ हार्डली घर पे सिर्फ सोने जाते हो, वही बॉम्बे ट्रैफिक में आप सेट से घर आने में आपको एक घंटा डेढ़ घंटा लग जाता है, आप सोते हो, फिर सुबह आप, अभी मैं बोला था पाँच बजे मैंने आपको फ़ोन किया क्योंकि पाँच बजे मैं उठता हूँ सुबह, फिर मैं जिम जाता हूँ, फिर जिम से फिर सेट पे, मतलब हम सुबह के उठे होते हैं और रात को सोते सोते हमें ग्यारह बारह एक बज जाता है, क्योंकि आप घर पे आते हो, फ्रेशन अप होते हो, कुछ डिनर करते हो, बैठते हो, कुछ पाँच सेकंड अपने दस मिनट अपने लिए लेते हो, फिर आप सोते हो, फिर पाँच फिर उठो, फिर जाओ।
तो वो एक ऐसा चल रहा होता है। तो मैं सिर्फ ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि सबकी बहुत मेहनत है, सब बहुत मेहनत कर रहे हैं और जब आप सबसे उनको प्यार मिलता है या प्यार मिलेगा तो हम सबका एक कॉन्फिडेंस बढ़ता है और वो कॉन्फिडेंस हमें फिर और अच्छा काम करने का एक मकसद देता है। तो बस ऐसे प्यार बनाए रखें और हम आपको अच्छे अच्छे सीन्स, अच्छे अच्छे काम, अच्छे अच्छे कहानी के साथ एंटरटेन करते रहेंगे।
Thank you so much हमसे बात करने के लिए। Thank.